tgt English 2013, 2016, 2021 के क्वेश्चंस को देखते हैं कि किस साल में किस टॉपिक से जो है क्वेश्चन कितने कितने बने। यहाँ पर हमारे टॉपिक्स हैं literary terms, forms, figure of speech, सारे टॉपिक्स हमारे यहाँ पर है जिस जिन पर क्वेश्चंस देखते हैं कि जैसे विलियम वर्ड्सवर्थ है, देखते हैं कितने क्वेश्चन इन पर बने 2013 में। It means कितने क्वेश्चन विलियम वर्ड्सवर्थ के 2013 के एग्ज़ाम पेपर में आए। जॉन मिल्टन पर कितने क्वेश्चन आए, विलियम शेक्सपियर पर कितने आए। ये बहुत अच्छी चीज़ रहेगी हमारे लिए, क्योंकि अगर आपको देखना है किस टॉपिक पर ज़्यादा फोकस करना हो तो यहाँ इजी आपके लिए पड़ेगा। तो देखते हैं, हालांकि इस पर मैं डिटेल में वीडियो पहले भी बना चुकी हूँ, लेकिन शॉर्ट में देखते हैं। अब हमारा 2013 में देखें, 2016, 2021 में देखें, लिटरेरी टर्म्स एंड फॉर्म्स हमारे TGT के सिलेबस का एक टॉपिक है। तो यहाँ पर इस टॉपिक से 2013 में जो क्वेश्चन बने वो 12 क्वेश्चन थे। एक अच्छा खासा क्वेश्चन अमाउंट, बहुत सारे क्वेश्चन 12। 2016 में सिर्फ दो ही क्वेश्चन थे। अब यहाँ पर ये भी देखिए कि सिर्फ दो ही क्वेश्चन, कहाँ 12, और 2021 में 20 क्वेश्चंस बने, तो कहाँ 12, कहाँ 20 और कहाँ 2। इस साल भी आप मानकर चलिए कि यहाँ से इससे अच्छे सारे क्वेश्चन फिर बन सकते हैं, बनेंगे ही। जहाँ तक लिटरेरी टर्म्स एंड फॉर्म से काफ़ी सारे क्वेश्चन आने की उम्मीद, 10 क्वेश्चन मिनिमम मान के चलते हैं कि 10 क्वेश्चन यहाँ से आ सकते हैं लिटरेरी टर्म्स एंड फॉर्म्स के टॉपिक पर। तो एक बहुत अच्छा टॉपिक है, आपको अच्छे से इसको प्रिपेयर करना है। बात करते हैं फिगर ऑफ स्पीच की, तो एक नॉर्मल सा टॉपिक है फिगर ऑफ स्पीच। इस पर क्वेश्चन जो है दो तीन दो तीन तो आते ही हैं मोस्ट ऑफ टाइम। तो 2013 में देखें तो 3 क्वेश्चन, 2016 में तो एक भी क्वेश्चन फिगर ऑफ स्पीच का नहीं था, और 2021 में 3 क्वेश्चन थे। अभी भी इस साल भी आप मानकर चलिएगा कि 2-3 फिगर ऑफ स्पीच के क्वेश्चन जहाँ तक आएंगे ही आएंगे। तो फिगर ऑफ स्पीच एक टॉपिक, और क्वेश्चन ऐसे कोई भारी भरकम क्वेश्चन नहीं होंगे। फिगर ऑफ स्पीच नॉर्मल वाले पूछे जाएंगे जो आप इजीली पहचान सकते हैं। 2 साल का टाइम आपको पढ़ाई में मिला है, इजी होंगी, मुश्किल नहीं होंगी जो आप ना पहचान पाए। सिमली, मेटाफर, इस तरह की जो मेन मेन होती है जो हम ट्वेल्थ में पढ़ते हैं आप, वहीं से ज़्यादातर पूछी जाती हैं। नेक्स्ट है हिस्ट्री। हिस्ट्री का जो टॉपिक है English literature का सिलेबस में कि English literature की जो हिस्ट्री है वहाँ से एक भी क्वेश्चन यहाँ पर 2013-2016 में नहीं बना है। 2021 में एक क्वेश्चन आ गया। रीज़न वही है कि लिटरेरी टर्म्स एंड फॉर्म्स में इतना कुछ पूछ लिया जाता है, और ये भी कहीं ना कहीं एक तरह से हिस्ट्री इसके बारे में बताई रही है, लिटरेरी टर्म्स एंड फॉर्म्स कैसे रहे शुरू से आखिर तक, तो हिस्ट्री की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है।
जॉन किट्स ऑथर हैं। जॉन किट्स से रिलेटेड कितने क्वेश्चन बने 2013, 2016, 2021 में? तो सिर्फ एक क्वेश्चन आया था, वो भी 2016 में। हालांकि जॉन किट्स एक इम्पोर्टेंट ऑथर है, फिर भी क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं। तो थोड़ी सी बेसिक चीज़ें इनके बारे में आपको पढ़नी ज़रूरी होंगी। टी एस इलियट पे बहुत क्वेश्चन आते हैं, मतलब आते ही हैं PGT में भी, TGT में बहुत नहीं, पर हाँ इनका एक दो क्वेश्चन जो है कहीं ना कहीं पूछ लिया जाता है। हालांकि TGT में नहीं, PGT में ये अच्छे खासे जो है नंबर आपको दिला सकते हैं। फिर भी TGT में एक क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर 2013 में रहा और 2016-21 में एक भी नहीं। फिर भी एक क्वेश्चन आप उम्मीद कर सकते हैं क्योंकि टी एस इलियट एक इम्पोर्टेंट ऑथर है, जुड़े हुए भी है और ऑथर्स से अपने इनके बारे में नहीं आएगा तो इनसे रिलेटेड और ऑथर्स के बारे में पूछ लेते हैं, तो वहाँ पर इनसे कहीं ना कहीं जो है क्वेश्चन से बन जाता है। मैथ्यू अर्नल्ड एक क्वेश्चन 2013 में, बाकी फिर कोई क्वेश्चन अभी तक नहीं बना है। विक्टर ह्यूगो रेयर ऑथर हैं, रेयर जानते हैं इनको, इतना ज़्यादा नहीं जानते, पर विक्टर ह्यूगो PGT में इम्पोर्टेंट रोल जो है निभाते हैं। यहाँ पर TGT में भी 2013 में ही इन पे एक क्वेश्चन बना, क्योंकि 2013 कई साल पुरानी बात हो गई है, तब इस तरह के जो अदर अदर ऑथर पे आ जाते हैं। आपका बेस क्या है, अब मेन मेन ही आपसे पूछा जाएगा, मेन मेन चीज़ें ही आपसे पूछी जाती हैं, ज़्यादा पीछे की चीज़ें नहीं पूछी जाती हैं। बस बेसिक जो अपना अच्छा रखिए, जो आपका सिलेबस है मेन मेन, जो ऑथर्स हैं आपके मेन, जो सिलेबस है आपका मेन, उसे ही डिटेल में पढ़ लीजिएगा, अदर ऑथर्स की ज़रूरत फिर नहीं पड़ेगी। फिर हमारे हैं जॉन गैल्सवर्ती, ये तो हमारे सिलेबस में है ही, जॉन गैल्सवर्ती है तो क्वेश्चन यहाँ से आने ही आने हैं। तो अब देखिए 2013 में इन पर 9 क्वेश्चन बने और 9 क्वेश्चन जो है मुश्किल नहीं थे, बेसिक क्वेश्चन थे, कोई भी हार्ड क्वेश्चन नहीं था जिसका आंसर ना दे सके कोई। आपके पास फिर भी बहुत टाइम रहा, 2 साल का, 9 8 10, तो एवरेज क्या हम 8 का 9 का मानकर चल सकते हैं, 10 क्वेश्चन यहाँ से फिर भी मानकर चलेंगे। 2013 में 9 क्वेश्चन जॉन गैल्सवर्ती पर आए, जिसमें नोबेल प्राइज़, ये बेसिक क्वेश्चन, नोबेल प्राइज़ वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि इनको कब मिला। 2016 में 8 क्वेश्चन और 2021 में 10 क्वेश्चन, फिर भी आप 10 क्वेश्चन इनके मानकर चलिएगा। William Wordsworth again important author है हमारे, तो विलियम वर्ड्सवर्थ पर जो है 2013 में 11 क्वेश्चन इन पर बने थे, 2016 में 11 और 2021 में 7 क्वेश्चन विलियम वर्ड्सवर्थ पर बने। तो 11 11 7 10 क्वेश्चन यहाँ से फिर भी आप एवरेज मानकर चलिए विलियम वर्ड्सवर्थ पर आएंगे। तो जो TGT के मेन मेन ऑथर हैं, हैं ही कितने गिने चुने, उन ऑथर्स की बेसिक चीज़ें ही आप अच्छे से पढ़ लेंगे तो यहाँ से आप अच्छा खासा स्कोर इस चीज़ में ले सकेंगे।
John Milton John Milton सात question 2013 में आए, इनसे रिलेटेड एग्ज़ाम पेपर में सात question आए। आप इस चीज़ को तो समझ ही रहे होंगे कि ये टॉपिक क्या है। इसका मीनिंग 2013 का जो एग्ज़ाम पेपर था, यहाँ पर सिलेबस है, ये ये पूरा सिलेबस है। तो वहाँ पर 2013 में सात क्वेश्चन जॉन मिल्टन से आए थे और 18 क्वेश्चन 2016 में जॉन मिल्टन के टॉपिक मतलब जॉन मिल्टन से रिलेटेड थे और छः क्वेश्चन 2021 में इनके एग्ज़ाम पेपर में रखे हुए थे। सात, अट्ठारह, छः, कितना गैप है कि एक साल इतने सारे क्वेश्चन आए और एक साल इतने कम, और ये कम नहीं है, बेसिक ही हैं जहाँ से इजीली आप नंबर ले सकते हैं। TGT के जो ऑथर हैं वही आपको प्लस पॉइंट दिला सकते हैं, माइन जो है माइनस में आप नहीं जाओगे। अगर आपने TGT के ऑथर्स जो है सही से पढ़े होंगे तो बहुत इजी होगा नंबर आपके लिए लेना। नेक्स्ट हमारे विलियम शेक्सपियर आते हैं। यहाँ TGT हो या PGT हो या कोई भी एग्ज़ाम पेपर हो, विलियम शेक्सपियर अगर उस सिलेबस में है तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहीं से इसी टॉपिक पे से आएंगे आपके। विलियम शेक्सपियर देखिएगा 27 2013 में क्वेश्चन आए इनसे रिलेटेड, 22 2016 में और सोल सिक्सटीन 2021 में क्वेश्चन आए। तो अच्छे खासे यहाँ 27 में से देखिए 25 भी कोई कर सकता है, इस तरह के क्वेश्चन है सारे कि 27 में से 25 26 आप इजीली कर सकते हैं। मैं एक को ही मानूंगी माइनस में, अदरवाइज सारे बेसिक क्वेश्चन 27 क्वेश्चन में थे। ऐसा नहीं कि विलियम शेक्सपियर के बारे में कुछ वाकई कुछ डीप चीज़ पूछ ली कुछ अलग नहीं, बेसिक क्वेश्चन थे सारे। वैसे भी जब एग्जाम ना 27 क्वेश्चन आपको रखेगा तो कहाँ से लाएगा इतने सारे क्वेश्चन, वो भी TGT में। इतना बड़ा इतना गहरा नहीं होता है कि ज़्यादा गहराई से कोई खोद कर कहीं से ला रहा है, जो लिख दिया जो है नॉर्मल वही चीज़ है। तो 27 क्वेश्चन में बेसिक क्वेश्चन बहुत सारे थे, बहुत सिंपल क्वेश्चन थे। 22 16 में भी ऐसे ही, तो मुश्किल नहीं है, सबसे अच्छा टॉपिक आपका यहाँ पर रहेगा। आगे हमारे कॉमन क्वेश्चन जो थे नॉर्मली कहीं से भी आ जाते हैं छोटे मोटे, एक एक तीन का एवरेज यहाँ पर था। तो टोटल हमारे वन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव जो क्वेश्चन यहाँ पर हो रहे हैं, दो हज़ार एक मतलब एक सौ पच्चीस क्वेश्चन आपके आ रहे हैं English literature में से। अब आप देख सकते हैं कि आप कितने यहाँ पर स्कोर कर सकते हैं। बहुत अच्छा रहेगा कि आप लिटरेरी टर्म्स एंड फॉर्म्स से फोकस करें। बाकी जो ऑथर हैं वे तो आपके मेन हैं ही। आप लिटरेरी टर्म्स पे और फॉर्म्स पे फोकस करते हैं, प्लस इसके जो ऑथर्स हैं, मेन जो ऑथर्स हैं उन पर फोकस करते हैं, तो कहीं ना कहीं आपको काफ़ी सारे मार्क्स जो हैं यहीं से ऑब्टेन आप कर लेंगे। इतना बड़ा सिलेबस इसका नहीं रहेगा, तो अच्छे से पढ़िएगा, अच्छे से तैयारी करिएगा, क्वेश्चंस को अपने प्रिपेयर करिएगा। Thanks a lot and best of luck.